चंकी का जन्म 26 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को मुंबई में हुआ था। माँ बाप ने इनको नाम दिया था सुयश, लेकिन चूँकि बचपन में ये दिखने में बेहद गोल मटोल थे तो इनकी देखभाल करने वाली आया ने इन्हें चंकी कहना शुरू कर दिया। बस वहीं से इनका निक नेम चंकी हो गया। चंकी के माता पिता दोनों डॉक्टर थे। इनकी माँ का नाम था डॉक्टर स्नेहलता पांडे और इनके पिता का नाम था डॉक्टर शरद पांडे। इनके पिता डॉक्टर शरद पांडे मुंबई के मशहूर हार्ट स्पेशलिस्ट थे और वो डॉक्टरों की उस टीम का हिस्सा थे जिसने पहली बार भारत में हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जरी की थी। डॉक्टर क्यों नहीं बन पाए चंकी? चंकी के एक बड़े भाई हैं जिनका नाम आलोक पांडे है और जिन्हें लोग प्यार से चिक्की पांडे कहते हैं। बचपन में चंकी को लगता था क्योंकि इनके माता पिता दोनों डॉक्टर हैं तो बड़ा होकर इन्हें भी डॉक्टर ही बनना होगा, मगर पढ़ाई लिखाई में ये एकदम फिसड्डी थे। दसवीं क्लास में ये कई दफ़ा फेल हुए थे, इसलिए एक वक्त पर इन्हें एहसास हो चुका था कि डॉक्टर बनना इनके बस की बात नहीं है। ऐसे हुआ फिल्मों की तरफ झुकाव। सुयश उर्फ चंकी की पढ़ाई जिस स्कूल में हुई थी उसमें कुछ फिल्मी सितारों के बच्चे भी पढ़ा करते थे। यही वजह है कि छोटी उम्र से ही फिल्म इंडस्ट्री भी इन्हें बहुत ज़्यादा फैसिनेट करती थी और आगे चलकर उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में ही करियर बनाने का फैसला किया। साल 1986 में चंकी ने एक्टिंग सीखने के लिए एक एक्टिंग स्कूल में एडमिशन ले लिया था। कुछ लोगों का कहना है कि इन्होंने मधुमती एक्टिंग एकेडमी में दाखिला लिया था, जबकि कुछ दावा करते हैं कि चंकी ने डेजी ईरानी के एक्टिंग स्कूल एक्टर्स आर्ट से एक्टिंग का कोर्स किया था। चंकी पांडे ने एक्टिंग भी सिखाई थी। अपना एक्टिंग कोर्स पूरा करने के बाद चंकी वहीं पर इंस्ट्रक्टर की हैसियत से नौकरी भी करने लगे। कहा जाता है कि अपनी इस नौकरी में चंकी ने अक्षय कुमार और सलमान खान जैसे सितारों को एक्टिंग और डांस की ट्रेनिंग भी दी थी। फिर साल उन्नीस सौ सतासी में फिल्म आग ही आग से चंकी का फिल्मी सफ़र शुरू हुआ। लेकिन कम लोग ही इस बात से वाकिफ़ है कि चंकी की ज़िंदगी का सबसे पहला प्रोजेक्ट एक फ़ोटोशूट था, जिसमें मीनाक्षी शेषाद्री, पद्मिनी कोल्हापुरे और पूनम ढिल्लों के साथ ये नजर आए थे। ये फ़ोटोशूट सिने ब्लिट्स नाम के मैगजीन के कवर के लिए किया गया था और चूँकि चंकी की पर्सनैलिटी बहुत बढ़िया थी तो फोटोग्राफर के कहने पर चंकी को ये प्रोजेक्ट मिल गया। मल्टी स्टारर फिल्म में खूब किया काम। जिस ज़माने में चंकी ने बॉलीवुड में अपना करियर शुरू किया था वो मल्टी स्टारर फिल्मों का दौर था। पहली फिल्म आग ही आग के बाद पहलाज निहलानी ने ही चंकी को उनके करियर की दूसरी फिल्म पाप की दुनिया भी दी थी। इसके बाद चंकी ने गुनाहों का फैसला, खतरों का खिलाड़ी, अग्नि कसम वर्दी की, घर का चिराग जैसी मल्टी स्टारर फिल्मों में काम किया। यूं तो चंकी पांडे ये सोचकर इन फिल्मों में काम करते जा रहे थे कि अगर फिल्म फ्लॉप होती है तो अकेले उनके कंधों पर फ्लॉप फिल्म का बोझ नहीं आएगा, लेकिन इससे एक बुरी बात ये हुई कि चंकी को सोलो एक्टर वाली फिल्में मिलनी लगभग बंद ही हो गई। उन्हें मिलने वाली ज़्यादातर फिल्में ऐसी होती थी जिनमें इन्हें हीरो के भाई या दोस्त का रोल ही ऑफर होता था। तेजाब बनी चंकी पांडे की बेस्ट फिल्म।
तेजाब इकलौती ऐसी फ़िल्म है जिसमें सपोर्टिंग होने के बावजूद चंकी पांडे का किरदार बहुत बढ़िया था। ये किरदार बहुत पसंद भी किया गया था। चंकी पर फिल्माया गया शो गया ये जहाँ गीत भी बहुत पॉपुलर हुआ था। चंकी के शानदार काम से प्रभावित होकर फ़िल्म फेयर ने उनके इस किरदार को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर कैटेगरी में नॉमिनेट भी किया। चंकी की और कुछ प्रमुख फ़िल्में साल उन्नीस सौ तिरानवे के आने तक चंकी कई बड़ी फ़िल्मों में काम कर चुके थे। हालाँकि इनमें से ज़्यादातर फ़िल्में मल्टी स्टारर ही थीं। जहरीले आज की शहंशाह, कोहराम, दो मतवाले, रुपए दस करोड़, पर्दा है पर्दा, विश्वात्मा, खुलेआम और अपराधी, ये कुछ वो फ़िल्में थी जो चंकी के करियर की बड़ी और सक्सेसफुल फ़िल्में मानी जाती हैं। लेकिन ये सभी फ़िल्में मल्टी स्टारर ही थी। बांग्लादेश में छा गए चंकी पांडे। चंकी पांडे को अपनी फ़िल्मों में देखकर बांग्लादेश सिने प्रेमी भी बहुत खुश हुए। पहली ही फ़िल्म से बांग्लादेश में छा गए। चंकी ने बांग्लादेश में कुल सात फ़िल्मों में काम किया था और ये सातों फ़िल्में कामयाब रही थी। देखते ही देखते चंकी पांडे बांग्लादेश में सुपरस्टार बन गए। इसी दौरान चंकी पांडे ने अपनी गर्लफ्रेंड भावना से शादी भी की और नई नवेली पत्नी को हनीमून पर वो बांग्लादेश ही ले गए थे। बांग्लादेश में चंकी की बेशुमार लोकप्रियता देखकर उनकी पत्नी भावना हैरान रह गई थी।